नमस्कार दोस्तों, ये वर्तमान में विदेश में है और इनकी उम्र 27 साल और 8 महीने हो चुकी है, यानी 27 इयर्स प्लस 8 मंथ की हो चुकी है। तीन सवाल है इनके। foreign settlement, यस आपके हाथ में foreign settlement है। सक्सेस सक्सेसफुल हो जाऊंगा, यस उच्च मध्यम वर्ग लेवल के आप पैसा कमाएंगे। तीसरा सवाल है, मेरी नॉवेल पब्लिश हो गई है, पब्लिश होगी या नहीं? इन्होंने लिख चुके हैं ये नॉवेल, तो क्या पब्लिश होगी? इसका जवाब मैं माइंड लाइन पर आऊँगा या मंगल पर आऊँगा, तब इसका जवाब आपको देता हूँ। जब किसी व्यक्ति के हाथ में ये दो उंगलियां ऊपर की तरफ हो तो ऐसे लोग समय पर निर्णय नहीं ले पाते और उसके बाद पछतावा होता है, मैंने ये कार्य किया होता तो अच्छा होता था। ऐसे लोगों को मेरी सलाह है कि सारे निर्णय किसी न किसी को पूछ कर लीजिए। ये पार्ट चौड़ाई कम है, ये पार्ट पार्ट में चौड़ाई ज़्यादा है, तो ऐसे लोग या तो जॉब करते या पार्टनरशिप में व्यवसाय करते। ये पाम रेक्टेंगल भी है और स्क्वायरिश भी है, तो व्यक्ति मेहनती भी होता है और रेक्टेंगल होता है तो व्यक्ति सेल्स और मार्केटिंग में भी एक्सपर्ट होता है। फर्स्ट पहले नुकीला कम है तो इधर उधर ध्यान भटकता है, पर है बड़ा तो कार्य के प्रति जिद्द जरूर होगी। और सेकंड फैलेंज भी व्यवस्थित है, जहाँ लॉजिक की जरूरत है वहाँ लॉजिक यूज़ किया, जहाँ चुप रहने की जरूरत है वहाँ चुप रहे। और मध्यम मांसल है अंगूठा, तो कभी-कभी काफ़ी स्ट्रॉन्ग एटीट्यूड लेते होंगे और कभी-कभी कॉम्प्रोमाइज़ करते होंगे। उंगलियां बहुत छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहेगी और ऐसे लोग फास्ट निर्णय लेते हैं। यहाँ पर अगर दोनों उंगलियों को देखें तो लगभग सेम ही है और ये उंगली नो डाउट ये डिफरेंट दिख रही है, पर ये ऐसे नहीं जा रही है, तो ये नॉर्मल उंगली ही कहे जाए कही जाएगी। पर ये उंगली सबसे बड़ा एडवांटेज ये है, इन्होंने नाखून क्यों बढ़ाया पता नहीं, पर ये फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है सूर्य की उंगली के। तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, इन सारी चीज़ों में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है।
अब इनके हाथ पर चलते हैं, इंक लगे हुए पर। पहली नज़र मेरी इस लाइन पर गई। जब किसी की ये लाइन निर्दोष रूप से थोड़ी सी भी झुके तो ऐसे लोगों को जो जीवन साथी मिलता है वो अट्रैक्टिव मिलता है, इन शॉर्ट सुंदर मिलता है। पर सुंदरता की परिभाषा बहुत अलग-अलग होती है व्यक्ति विशेष के हिसाब से, तो इसे अट्रैक्टिव शब्द काफ़ी उपयुक्त होता है। और काफ़ी बड़ी है तो या तो इनको उच्च घराने की पत्नी मिलेगी या पढ़ी लिखी मिलेगी। अब इनके सूर्य पर्वत पर देखें तो एक शुक्र वलय क्लियर कट इनके हाथ में है और इन्होंने नॉवेल लिख भी चुके हैं, तो ये कहीं ना कहीं कला के प्रति इंटरेस्ट देती ही है। ये कला प्रेमी लोग होते हैं इस शुक्र वलय की वजह से। यहाँ पर एक छोटा सा क्रॉस भी बन रहा है। ये जब क्रॉस होता है तो व्यक्ति को रुकावटें भी आती है। तीन माइनस पॉइंट होते हैं, या तो पिता का सहारा छोटी उम्र में जाता है, या पिता से मतभेद, या पिता से दूर रहना। तीन में से कोई ना कोई एक माइनस पॉइंट मिलता है। और चौथा माइनस पॉइंट मिलता है, व्यक्ति थोड़ा सा भी आगे बढ़े तो कहीं ना कहीं ऐसी बाधाएँ निर्माण होती है या टांग खींचने वाले लोग मिलते हैं, थोड़ा सा बैक साइड आना पड़ता है। ये चाहेंगे तो मैं इसका उपाय दे दूंगा। यहाँ पर एक छोटी सी यश साइन है, ये व्यक्ति को यश दिलाती है। ये इतनी सी लाइन भी अगर इसका संबंध थोड़ा सा आगे की तरफ होगा तो बड़े-बड़े लोग इनके जीवन में संपर्क में आएंगे। अब इनकी साइनों की ओर देखते हैं, उसके पहले एक क्लियर कट ट्रायंगल। अब इसको हम फ्लैग साइन नहीं गिन सकते क्योंकि ये ट्रायंगल बना और ये लाइनें ऐसे जा रही है और इस तरह से बने तो ये एक तरह से मान सकते हैं फ्लैग साइन और नहीं भी मान सकते। अगर इसको फ्लैग साइन माने तो ऐसे लोगों को विजय, अंत में इनका ही विजय होता है, इसका तात्पर्य ये है। और ये साइन है बहुत कम दिखाई देती है, बहुत बहुत ज़्यादा कम लोगों के हाथ में होती है। अगर इसे मान भी ले फ्लैग साइन तो ऐसे लोग कितने भी संघर्ष करें, अंत में इनकी विजय होती है, होती है और होती है। अब इनकी साइनों की ओर चलते हैं।
एक यहाँ पर है साइन, एक यहाँ पर है, दो, एक इस जगह पर भी है, तीन। ये सारी साइन है पैसा देने में हमें हेल्प करती है, यानी ये साइनों की वजह से ही जीवन में पैसा आता है। चार, इन्होंने सवाल पूछा था मुझे सफलता मिलेगी, ये हंड्रेड परसेंट उच्च मध्यम वर्ग का जीवन जिएंगे। इतनी सारी साइनें मैं निकाल चुका हूँ इनके हाथ में, तो काफ़ी अच्छा जीवन रहेगा पैसे के मामले में। हाँ, अरबोपति वाला तो नहीं, पर काफ़ी अच्छा जीवन रहेगा। शनि पर्वत एकदम फ्लैट है तो व्यक्ति को आलस क्या होता पता ही नहीं होता, एक्टिव रहते हैं ऐसे लोग। यहाँ पर एक छोटी सी विद्या रेखा है तो व्यक्ति को बेसिक नॉलेज अच्छा खासा होता है और बेसिक नॉलेज के कारण व्यक्ति अपने जीवन में आगे भी बढ़ता है, प्लस लोग इनको पूछ पूछ कर काम करते हैं। जुपिटर माउंट अच्छा है, कोई प्रॉब्लम नहीं। हाँ, थोड़ा सा छोटा है तो व्यक्ति को परिवार से दूर करवाता है, यानी पत्नी और बच्चों से नहीं, पर माता पिता, भाई बहन, चाचा बुआ, उनसे व्यक्ति दूर रहता है और ये ऑलरेडी फॉरेन चले गए। एक लाइन, दो लाइन और तीन लाइन। ये लाइन है व्यक्ति को मल्टीपल इनकम देती है। palmistry, astrology, इस तरह की मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाता है। सेवा भावी और धार्मिकता, ये चारों वस्तुएं व्यक्ति को जीवन में मिलती है। अंदरूनी मंगल भी काफ़ी व्यवस्थित है तो शारीरिक ऊर्जा भी मध्यम से अच्छी रहेगी। भारी मंगल उससे भी ज़्यादा अच्छा है, तो जब किसी से मिलेंगे एनर्जी के साथ मिलेंगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करेगा। और कभी कोर्ट केस हो भी गया तो इनको हंड्रेड परसेंट विजय प्राप्त होगा। इनका सवाल था, एक नॉवेल लिख चुके ये, तो क्या वो पब्लिश होगी? ये एक देखिए साइन यहाँ पर, अभी तक मैं जितने भी लेखकों के हाथ में ये माइंड लाइन से जो ऊपर जाने वाली लाइन है, ये लेखक बनाती है, पर जनरली मैंने इस जगह पर पाया है, इस जगह पर इनकी साइन मुझे थोड़ी सी चार एम एम या पाँच एम एम थोड़ी सी डिप जा रही है, पर इन्होंने शब्द यूज़ किया कि मैं लिख चुका हूं, तो इसे हम मान ही सकते हैं कि ये साइन है। इस साइन के बगैर दो तरह के लेखक पाए जाएंगे। एक इस तरह की साइन होती है व्यक्ति के जीवन में, इनकी यहाँ पर है, और एक यहाँ पर ये माइंड लाइन से ऐसे फोर्क बनता है और माइंड लाइन आगे बढ़ती है। ऐसे लोग भी लेखक होते हैं, पर किताबें जिनकी छपती है वो ये दो कैटेगरी मैंने जो बताई उन लोगों की किताबें छपती है। अब इनके हाथ में यहाँ पर ये साइन है और ये लिख चुके हैं, तो इस लाइन के बिना ये लिख ही नहीं सके, ये कार्य संपन्न होता ही नहीं है, क्योंकि लिखने की कला ये लाइन ही देती है। तो इसे हम मान लेते हैं कि ये लेखक की साइन है और ये हंड्रेड परसेंट इनकी किताब छपेगी। हाँ, इन्होंने लिखा नहीं होता तो मैं इस साइन को अभी मानने को तैयार नहीं रहता, क्योंकि अभी तक मैंने जितने भी लेखक देखे सारे इस जगह पर चार एम एम या पाँच एम एम थोड़ी सी बुध पर्वत की तरफ होती है। सेकंड, यहाँ पर मुझे अच्छे संकेत इनके हाथ में दिख रहे हैं इस जगह पर, तो यहाँ पर मीडिया फेम भी मिलने के चांसेस हैं इनको। अब इस जगह पर इनको ध्यान से देखना होगा, इस जगह पर फोकस। पर ये ऐसे देश में रहते हैं जहाँ पर वो प्रॉपर इंक नहीं मिलती। अगर ये इंक प्रॉपर मिली होती तो ये साइन भी उभर कर आ जाती, या यहाँ पर कहीं होती तो दिख जाती। तो मैं हंड्रेड परसेंट कहता कि काफ़ी अच्छी सफलता इनको मिलेगी, पर यहाँ पर किंतु परंतु में वस्तु चली जाती है। अब इनका एक और सवाल था foreign settlement, और मैंने कहा यस। एक तो आपकी जीवन रेखा से एक लाइन चली जो चंद्र पर्वत की ओर जा रही है। सेकंड देखिए कितने सारे ट्रायंगल है। एक ट्रायंगल तो ये है, एक ट्रायंगल ये है। ये व्यक्ति को कवि बनाते हैं या विदेश में सेटलमेंट कराती है या विदेश से इनकम के स्रोत क्रिएट करवाती है, और ये ऑलरेडी पहुंच चुके हैं, तो ये विदेश सेटलमेंट इनके हाथ में पक्का है। हाँ, केवल यहाँ पर जीवन रेखा बदलाव आएगी, या तो घर बदलेंगे, शहर बदलेंगे, देश बदलेंगे या व्यवसाय बदलेंगे, चार में से कोई एक वस्तु हो सकती है, पर विदेश सेटलमेंट इनका पक्का है। अब ये जिस देश में रह रहे वहाँ होगा या कहीं और होगा, पर ये विदेश सेटलमेंट वाला हाथ है।
और चंद्र पर्वत अति अच्छा है, तो व्यक्ति को पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी वस्तु अच्छी लगती है, निर्णय शक्ति अच्छी होती, नई नई चीज़ें करने का शौक होता है और अच्छे परचेसर होती है ये लोग। और इनके हाथ में देखिए मनी ट्रायंगल कितना बड़ा है, इतना बड़ा अगर मनी ट्रायंगल हो तो ऐसे लोग बुढ़ापे तक अच्छी खासी संपत्ति जमा कर लेते हैं, अच्छी खासी। और ये एक एडिक्शन लाइन है, ये जब लाइन होती है तो व्यक्ति एक दो घंटा अगर कंटिन्यू काम करे तो उसे ब्रेक लेने की आवश्यकता पड़ती है। और कोई ना कोई नशा व्यक्ति करता है, या तो चाय पीता है, चाय का हो, कॉफ़ी का हो, सिगरेट का हो, धार्मिकता, कोई ना कोई नशा व्यक्ति को जीवन में आता ही है इस लाइन की वजह से, उस खालीपन को भरने के लिए। शुक्र पर्वत में भी कोई कमी नहीं है, व्यवस्थित शुक्र पर्वत है, अच्छे कपड़े पहनना, अच्छी तरह रहना, ये सारे शौक होते हैं। हार्ट लाइन देखिए पूरी जुपिटर से टच हो रही है और थोड़ी मंगल की ओर देख रही है, तो शुरुआती जीवन में गुस्सा रहता होगा पर उसके बाद शांत हो गया होगा। और ये हार्ट लाइन पूरी सीधी जा रही है, तो ऐसे लोग बहुत एक्सपेक्टेशन वाले लोग होते हैं। जरा सा भी लाइफ में उन्नीस बीस हो तो इनको थोड़ी सी बेचैनी होती है। इस लाइन की वजह से हाथ के नीचे के लोगों से ये लोग ज़्यादा काम ले पाते हैं, ये भी एक खासियत होती है, क्योंकि ये लोग सिस्टम से चलने वाले लोग होते हैं। थर्ड चीज, ऐसे लोगों को प्यार का प्रदर्शन करना नहीं आता। और ये देखिए लाइन है, ये लाइनें हो तो मित्रों को या सगे संबंधियों को पैसा देंगे और वो पैसा वापस नहीं आएगा। पर भरोसे लायक भी ये इस तरह की हार्ट लाइन हो तो भरपूर भरोसे लायक इंसान होते। किसी का सौ रुपया भी बाकी होंगे होगा तो सामने से देकर आएंगे। ये माँ बाप की सेवा करने वालों के हाथ में लाइन रहती है, ये फ्लर्ट लाइन है, व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। माइंड लाइन भी काफ़ी सुंदर है, कंप्लीट यहाँ से शुरू हो रही है और ये सीधी चलकर यहाँ पर अगर ब्रेक होगा, इस जगह पर चेक करने की ज़रूरत है, तो ये पैंतीस के आसपास या एक बत्तीस के आसपास, बत्तीस तैंतीस के आसपास, और एक अगर ये ब्रेक होगा तो हाँ, और उसके दो तीन साल के बाद, तो ये भी एक तरह की राहु रेखा का काम करती है। बत्तीस और पैंतीस के आसपास दो ब्रेक दिख रहे हैं इनके माइंड लाइन पर, और उसी पीरियड में इनके राहु रेखा भी है, तो कोई ना कोई ऐसी घटना घटेगी जो इनको विचलित करेगी मानसिक रूप से, और सेकंड कट के बाद ही ये अपने जीवन में सीरियस बनेंगे जीवन के प्रति, क्योंकि माइंड लाइन का टूटना यानी सीरियसनेस कम होती है जीवन में। अब इनकी जीवन रेखा पर चलते हैं। माइंड लाइन काफ़ी बड़ी है तो बुद्धि प्रतिभा भरपूर होगी, थोड़ी सी झुकाव ले रही है चंद्र की ओर, तो घर में किसी एक व्यक्ति को ज़्यादा बोल बोल करते हैं, वो व्यक्ति चेंज होते रहता है जीवन में, पर एक व्यक्ति को टारगेट बनाते रहते, इमेजिनेशन पावर हाई रहता है इस तरह की माइंड लाइन वालों को। अब चलते इनकी जीवन रेखा पर। पहले मैं इस लाइन को रिलेशन लाइन समझ बैठा था, पर ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पर एक छोटी सी लाइन नीचे जा रही है और ये माइंड लाइन ही है, मैं इसको रिलेशन लाइन समझ बैठा था। इस राहु रेखा के पहले कोई ना कोई नियर एंड डियरर की डेथ हुई होगी, यानी 26 के आसपास, और उसके बाद ये राहु रेखा छोटी सी आई जो इनको अभी वर्तमान में डिस्टर्ब कर रही है। उसके बाद ये शादी की लाइन है, ये 31 के आसपास इनकी जीवन में शादी होगी, और इसी पीरियड में कोई बदलाव भी आएगा इनके जीवन में, या तो देश बदलेंगे, शहर बदलेंगे, घर बदलेंगे, व्यवसाय बदलेंगे। ये चार चीज़ों में से देश, घर, शहर या व्यवसाय, चार में से कोई ना कोई एक बदलाव आता है। और यहाँ पर देखिए दो और रेखाएँ नीचे जा रही है, यानी एक शादी के पहले कोई नियर एंड डियरर की डेथ होगी और एक शादी के समय भी कोई ना कोई नियर एंड डियरर की डेथ होगी। और ये छोटी छोटी राहु रेखाएँ बीच बीच में आएगी जो हल्का सा परेशान करेगी। अब प्लेन पाम पर चलते हैं।
इस शादी की रेखा के बाद ये देखिए यहाँ पर क्लियर कट दो लाइनें दिख रही है और ये बदलाव आ गया। और ये राहु रेखा इनको 33 के आसपास कट कर रही है और एक रेखा 35 या 35 एंड हाफ के आसपास कट कर रही है। उसके बाद एक 39 के आसपास एक छोटी सी रेखा कट कर रही है। अब इनको राहु रेखा बहुत ज़्यादा परेशान नहीं करेगी क्योंकि बहुत बड़ा मनी ट्रायंगल है, तो ज़्यादा चिंतित होने की ज़रूरत नहीं है। और ये लाइन और ऊपर जा रही है, तो इस जगह पर कोई ना कोई सफलता भी मिलेगी और छोटी सी राहु रेखा भी परेशान करेगी। उसके बाद 48 में एक छोटी सी राहु रेखा है, फिर 54 में थोड़ी सी बड़ी राहु रेखा है और एक लास्ट रेखा 67 में, तो ज़्यादा राहु रेखाएं भी इनको है नहीं। और जीवन रेखा काफ़ी उत्तम है, ऑलवेज पतले बने रहेंगे। अब यहाँ पर देखें तो एक कट यहाँ पर लगेगा, ये उम्र होगी लगभग 29 के आसपास, कोई ना कोई पारिवारिक खर्चा आएगा इनको। एक 33 में कट है, एक छोटा सा कट 36 के आसपास है। ये एक कट इनको थोड़ा सा परेशान करेगा, 41 के आसपास थोड़ा सा आर्थिक नुकसान ज़्यादा जाएगा। और एक ये छोटा सा कट और है, ये 53 के आसपास है, इतना माइनस पॉइंट मिलेगा। और ये इन्वेस्टमेंट से इनकम वाली लाइन है, ये लगभग ज़्यादा एक्टिव होगी लगभग 48 के आसपास से। और यहाँ आकर ये लाइन स्टॉप हो रही है और सेकेंडरी लाइन है इस तरह से जा रही है, जो बहुत बारीक है लाइन है, और एक लाइन ऐसे भी जा रही है 60 के आसपास। तो जीवन भर इनकम तो आती रहेगी। धन रेखा में भी कोई ऐसा माइनस पॉइंट बड़ा है नहीं, धन रेखा भी सुंदर ही है। केवल इस जगह पर थोड़ी सी कठिनाई का ये सामना करेंगे 36 से लेकर 37 या 37 हाफ तक बस। यहाँ पर थोड़ी सी ग्रोथ इनको कम मिलेगी और थोड़ा सा यहाँ पर पैसे के मामले में दो दोहरी वे में चलेंगे, पर यहाँ पर इतना प्रॉब्लम नज़र नहीं आ रहा, केवल प्रॉब्लम यहाँ पर नज़र आ रहा है बस। ये एक डेढ़ साल का पीरियड।
और उसके बाद तो कोई रेखा में और प्रोग्रेस इनको मिलेगी। थर्टी एट के आसपास इनकी रेखा और सुंदर बन रही है। बहुत सारी दूसरी पैरेलल लाइनें भी है और ये लाइनें भी यहाँ पर मैं दूसरी लाइन बता चुका हूँ। तो कंटिन्यू इनकम के स्रोत बने ही रहने वाले इनके जीवन में। तो ज़्यादा घबराने वाला पाम नहीं है। केवल एक ये जो कट है ये इनको थोड़ा सा आर्थिक नुकसान ज़्यादा देगा, बस। ये इन्होंने जितना कमाया होगा उसका दस परसेंट तो लेकर जाएगी ये। और जो माइंड लाइन हम ब्रेक गिन रहे थे वो लगभग एक ही ब्रेक है इनका इसी जगह पर। तो जो दो ब्रेक गिन रहे थे उसके बदले एक ही ब्रेक गिनिए। अब वो एज लगभग पीछे वाली एज को ही गिनिए आप, जो ब्रेक मैंने बताया था पैंतीस के आसपास का। बाकी उत्तम पाम है। आशा रखता हूँ इनके सभी सवालों का जवाब मिल गया होगा और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।